सो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले कि कैसे आप South indian bank में आप अपना सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं, इसके बारे में पूरा लाइव प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाले हैं। और साथ ही साथ गाइज मैं आपको बता देता हूं, सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले कि इस वीडियो में हम आपको क्या-क्या बताने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि इस अकाउंट को आपको कैसे ओपन करना है। इसके साथ ही गाइज हम ये बताएंगे कि इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ने वाली है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। इसके साथ ही इस अकाउंट में आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स आपको इस अकाउंट में देखने को मिल जाते हैं। तो ये बातें अभी हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं और लाइव प्रूफ बताएंगे कि कैसे आप इस अकाउंट को ऑनलाइन प्रोसेस के माध्यम से बिना ब्रांच जाए कैसे ओपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात की जाए तो आप S B I Myrer South Indian bank की ऑफिशियल जो मोबाइल एप्लीकेशन है, इसी के माध्यम से आप मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने अकाउंट को मैनेज भी आप इसी मोबाइल एप्लीकेशन की सहायता से कर सकते हैं। डेबिट कार्ड को आप इसी मोबाइल एप्लीकेशन की सहायता से मैनेज कर सकते हैं, जहां पर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड भी इसी मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से आप इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी इस मोबाइल एप्लीकेशन के जो डाउनलोड्स देख सकते हैं, एक मिलियन प्लस इस मोबाइल एप्लीकेशन के डाउनलोड है और इसी जो रेटिंग मिले 4.3 की रेटिंग मिले, जो कि काफ़ी अच्छी रेटिंग है। और आप बड़ी आसानी से घर बैठे आधार कार्ड और पैन कार्ड के माध्यम से मात्र आप 5 मिनट से भी कम समय में आप इस अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कैसे आपको इस अकाउंट को ओपन करना है। तो अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करेंगे और गूगल पे आपको सर्च कर देना है South indian bank. जैसे आप इतना सर्च करेंगे, इसके बाद पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको सेविंग अकाउंट करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और South indian bank में सेविंग अकाउंट ओपन करने का हम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे, जहाँ से आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे। सबसे पहले आपको सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे आपको कई तरह के अकाउंट्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं online account opening S B I insta account. इसके साथ ही नीचे आपको देखने को मिलता है वीडियो के वाई सी अकाउंट और इसके साथ ही आपको कई तरह के अकाउंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कोई भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पे video K Y C account open करने वाले, तो जस्ट आप हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे बताइए कि video K Y C account opening आप इंस्टेंट के इंस्टेंट आधार कार्ड और पैन कार्ड की सहायता से इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पे प्रोसेस बताया हुआ है। जैसे आप थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इस अकाउंट की सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं आपको फीचर्स कि क्या क्या आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे गाइस देख सकते हैं आप, यहाँ पे बताया हुआ है कि इस अकाउंट में को आप पेपरलेस तरीके से इस अकाउंट को ओपन कर पाएंगे डिजिटली प्रोसेस के माध्यम से। और यहाँ पे आपको प्रेफर ब्रांच, आप अपने हिसाब से कोई भी एक ब्रांच को सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको किसी भी तरीके से आपको केवाईसी करने के लिए बैंक में भी जाने की ज़रूरत नहीं है। 24 आवर्स आपको मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंक बैंकिंग की फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। पेमेंट आप कर सकते हैं यूपीआई के माध्यम से, आरटीएस और एनईएफटी के द्वारा आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको डीजी ईलो की फैसिलिटी भी दी जाती है S B I प्लस सेविंग एप्लीकेशन के माध्यम से। अकाउंट को आप यहाँ पे बताएं कि अकाउंट को ओपन करने के लिए कौन-कौन इस अकाउंट को ओपन कर सकता है और कैसे अप्लाई करना है। यदि आपकी 18 प्लस एज है और आपके पास आधार कार्ड और आपके पास पैन कार्ड है तो तब आप ऐसे में इस अकाउंट को ओपन करवा पाएंगे। यहाँ पे लिंक प्रोवाइड किया है, यदि आप अपने अकाउंट की केवाईसी करना चाहते हैं तो इस लिंक पर क्लिक करके आप अपने अकाउंट की केवाईसी कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ चीज़ें बताई हुई है कि अकाउंट ओपन जैसे आप वीडियो केवाईसी करेंगे तो आपका लाइटिंग अच्छा होना चाहिए, 18 प्लस आपकी एज होनी चाहिए, आधार कार्ड पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, आपके पास एक वाइट आपके पास सीट होनी चाहिए जिस पर आपको सिग्नेचर करने होंगे, और आपके पास ब्लू या ब्लैक आपके पास पेन होना चाहिए। तो ये कुछ यहाँ पे वीडियो केवाईसी के लिए टर्म एंड कंडीशन है। और यहाँ पे इस अकाउंट में आपको किसी भी तरह का बैलेंस मैंडेट वगैरह भी नहीं करना है। अकाउंट ओपन करने के लिए जस्ट यहाँ पे आपको एक बैनर देखने को मिल जाता है वीडियो केवाईसी अकाउंट, तो जस्ट आपको इसी पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है, जैसे कि ये भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं ओपन, ओप, इस अकाउंट को आप ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे सीधा सीधा लिखा है और Aadhaar card plus PAN card plus video call और आपका अकाउंट ओपन हो गया। तो जस्ट यहाँ पे अप्लाई नाउ करके एक ऑप्शन देखने को मिलता है, तो जस्ट आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपको लोकेशन की परमिशन दे देनी है। चलिए गाइस अभी हम परमिशंस दे देते हैं। इसके बाद यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन है जिनको आपको पढ़ लेना है, जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। जैसे आधार कार्ड होना चाहिए, वेल लाइट आपके पास एक कमरा होना चाहिए और सिग्नेचर करने के लिए एक वाइट आपके सीट होनी चाहिए और आपको ब्लू या ब्लैक पेन से आपको सिग्नेचर करने होंगे। तो यहाँ पे आपको I am ready पर क्लिक करेंगे, लोकेशन परमिशन दे देनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे Aadhaar card link mobile number यहाँ पे डाल देना है। इसके साथ आपको ईमेल आईडी ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, अन्यथा मत डालिए। तो इसके बाद आपको एंटर जो भी ये कैप्चा बना हुआ है इस कैप्चा को आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है इस बॉक्स के अंदर। और यहाँ पे जो टर्म एंड कंडीशन है इस पर बॉक्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन में पूछा जा रहा है कि क्या आप एक फिजिकल प्रेजेंट इन इंडिया, क्या आप इंडिया में रहते हैं अभी, और इसके बाद रजिस्ट्रेशन इन इंडिया, नेशनलिटी आपकी इंडियन होनी चाहिए और पॉलिटिकल एक्सपोज पर्सन नहीं होना चाहिए। इसके साथ 18 प्लस आपकी एज होनी चाहिए और यहाँ पे कुछ ही ये है। तो जस्ट अकाउंट ओपन करने के लिए ये सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अभी हम सबमिट कर लेते हैं और प्रोसीड पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। अब आपके मोबाइल पर भेजे गए ओटीपी को यहाँ पर सबमिट करेंगे और नीचे आपको प्रोसीड आइकन देखने को मिल जाता है, तो जस्ट उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। जैसे प्रोसेसिंग होगी तो इसके बाद आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और इसके बाद आपका आधार कार्ड से आपका डेटा कैप्चर कर लिया जाता है। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपको पैन कार्ड नंबर डालेंगे, मदर नेम फादर नेम डालेंगे, मैरिटल स्टेटस डालेंगे, ऑक्यूपेशन डिटेल डालेंगे, आप कितना कमा लेते हैं वो डालेंगे यहाँ पे।
एनुअल इनकम आपका कितना हो जाता है, आप काम क्या करते हैं, तो ये इन्फॉर्मेशन कुछ है जो कि आपको डाल लेना है। इसके साथ ही गाइस आप अपनी एनुअल इनकम डालेंगे और यहाँ पे डेबिट कार्ड पहले से आप टिक बॉक्स देख सकते हैं, तो ये सब इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से रहने देना और सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपनी नॉमिनी डिटेल डाल लेनी है, जहाँ पर आपको रिलेशन डालेंगे, नॉमिनी का नाम डालेंगे, एड्रेस डालेंगे और नॉमिनी की सिटी डालेंगे। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर देंगे। अब आपको अकाउंट नंबर, कस्टमर का नेम, आईएफएससी कोड मिल जाता है। अब आपको इस अकाउंट को ओपन करने के बाद आपको जस्ट ओके करेंगे और इसके बाद आप South indian bank की मोबाइल एप्लीकेशन से इस अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसी की सहायता से आप रिचार्ज, बिल पेमेंट्स या अन्य कामों के लिए इस अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो I hope guys आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, जहां पर मैंने आपको बताया कि कैसे आप अपना सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे और कैसे ओपन करना है, क्या क्या बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं। यदि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाए। दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.